Namaste India, Ryan Terry here, your current Men's Physique Mr. Olympia champion, and I'm excited to announce I'm going to be in India for the Sheru Classic from the 7th to the 9th of June. So make sure you're there because I can't wait to meet you all out there. See you soon.
All right guys, तो मेरा नाम है करण एंड आप लोग देख रहे हो इंडिया का best body building channel Antic Fitness India. दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर हम लोग pittsbiurgh pro show 2024 से रिलेटेड काफी सारी अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। बट स्टार्टिंग में दोस्तों एक इन्फॉर्मेटिव अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं जो कि आ रही है सेरू क्लासिक इंडिया 2024 से। दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं सेरू क्लासिक एक्सपो के अंदर हर साल कोई ना कोई बड़े बड़े body builders as a chief guest आते हैं, जैसे कि बिग रैमी हुए, सोहोरू चोको, हादी चूपैन, जेरमी बुएंडिया या फिर एंड्री ड्यू। तो रिसेंटली अगले महीने जो दिल्ली के अंदर सेरू क्लासिक होने वाला है उसके रिगार्डिंग भी फिलहाल एक अपडेट आया है कि रायन टेरी जो कि हमारे current men's physique Olympia champion है वो आने वाले हैं एज अ गेस्ट इस कंपटीशन में। और एक और जो इंटरनेशनल बॉडी बिल्डर है एंड्री ड्यू, उनको लेकर भी ये कंफर्म हो चुका है कि वो आने वाले हैं सेरू क्लासिक में as a chief guest. And मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इन दोनों का नाम तो बस शुरुआत है, क्योंकि कौन कौन से famous international body builders as a chief guest इस कंपटीशन में आएंगे वो मतलब उसकी लिस्ट आना भी बाकी है। तो बताइए दोस्तों आप लोग कि अगले महीने होने वाले सेरू क्लासिक के लिए आप लोग कितना एक्साइटेड है, कमेंट बॉक्स में अपने ओपिनियन जरूर बताइएगा। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं दोस्तों pittsbiurgh pro show के स्कोर कार्ड के बारे में कि आखिरकार कौन से बॉडी बिल्डर को कितने पॉइंट्स मिले। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं क्लासिक कैटेगरी के बारे में, जिसका कि अभी तक हम लोगों ने कोई भी अपडेट चैनल के ऊपर शेयर नहीं किया। तो इस कैटेगरी को विन करने वाले बॉडी बिल्डर का नाम है दोस्तों एरिस लिस्बोआ। एंड मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं दोस्तों कि ये वही बॉडी बिल्डर है जो कि इस कंपटीशन में लास्ट ईयर बने थे रनर अप और विनर बने थे आपके माइकल देवॉल। बट अब 2024 की बात करें तो फाइनली ये विन कर चुके हैं pittsbiurgh pro show 2024 in classic physique category. काफी बढ़िया कमाल का स्ट्रक्चर है दोस्तों इनका और हाइट भी इनकी काफी ज्यादा है। वैक्यूम वाले पोजेस को भी ये काफी अच्छे से हिट करते हैं। तो शायद इसी रीजन से दोस्तों ये बाकी एथलीट्स को हमको काफी ज्यादा डोमिनेट करते हुए नजर आते हैं। बट मैंने स्कोर कार्ड के अंदर दोस्तों ये एक चीज नोटिस की कि ये इस कंपटीशन में एकदम वन साइडेड विनर नहीं थे, क्योंकि फर्स्ट प्लेस और सेकंड प्लेस के बीच में टोटल एक पॉइंट का डिफरेंस था। मैं आपको थोड़ा सा समझा दूं कि इस कंपटीशन में टोटल तीन जजेस थे, जिसमें से इनको दो जजेस ने दिए एक एक पॉइंट्स और एक बचे हुए जज ने दिया इनको दो पॉइंट्स, और इसी कारण से दोस्तों ये टोटल निकल कर आता है फोर पॉइंट्स। एंड यहाँ पर दोस्तों आप लोग एक चीज नोट करना कि I F B B के अंदर जो नंबरिंग है वो उल्टे पॉइंट्स पर दी जाती है, मतलब जिसको जजेस जितने ज्यादा पॉइंट्स देंगे उसकी उतनी खराब प्लेसिंग। तो क्लासिक फिजिक का रिजल्ट दोस्तों यही है कि first place and second place के बीच में बहुत ही माइनर डिफरेंस था, क्योंकि एक पॉइंट बहुत ही कम होता है और अगर एरिस थोड़े से भी ऊपर नीचे होते तो सेकंड प्लेस वाला बॉडी बिल्डर हमें विनर बनते हुए दिखाई दे सकता था। बाकी जो भी बॉडी बिल्डर्स दोस्तों क्लासिक कैटेगरी से कम्पीट करें उनके नाम वगैरह और उनको क्या प्लेसिंग मिली उसका अपडेट आप लोग यहाँ अपनी स्क्रीन के ऊपर इस स्कोर कार्ड के अंदर देख सकते हैं। लेकिन इसके अलावा दोस्तों हम लोग बात करें मेंस फिजिक के स्कोर कार्ड के बारे में, तो इस कंपटीशन को एकदम वन साइड विन किया है अली बिलाल ने, क्योंकि अगर हम लोग स्कोर कार्ड के ऊपर देखें तो तीनों में से हर एक जज ने अली बिलाल को अपनी फर्स्ट प्रायोरिटी पर रखा, क्योंकि हर एक जज ने इनको एक एक पॉइंट दिया, जबकि बिटोर को मिले हैं दोस्तों यहाँ दो दो पॉइंट्स। मतलब कि क्लासिक कैटेगरी की तरह दोस्तों ये जो डिफरेंस है वो एक पॉइंट का नहीं बल्कि पूरे तीन पॉइंट्स का है। तो इसी रीजन से दोस्तों हम लोग ये बोल सकते हैं कि इस कॉम्पिटिशन को एकदम वन साइडेड विन किया है अली बिलाल ने। बाकी अगेन दोस्तों मैं इनको बहुत सारी शुभकामनाएं देना चाहता हूँ और स्पेशली इनको ओलंपिया के लिए ऑल द बेस्ट बोलना चाहता हूँ, क्योंकि जिस तरह से बहुत ज्यादा इंप्रूव होकर ये हमको इस साल नजर आए हैं pittsbiurgh pro show में। तो गाइस इसके बाद मुझे तो यही लगता है कि अली बिलाल इस साल ओलंपिया में इजीली क्रैक करेंगे टॉप एट। बाकी आप लोगों के भी दोस्तों इसके बारे में क्या ओपिनियन है आप लोग जल्दी से मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। इसके अलावा नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं दोस्तों pittsbiurgh pro show की गेस्ट पोजिंग के बारे में। और सबसे पहले दोस्तों मैं शुरुआत करना चाहता हूँ nick walker के साथ में, क्योंकि इस पोजिंग के बाद में ना बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि nick walker को बहुत ही ज़्यादा क्रिटिसाइज कर रहे हैं। तो ज़्यादातर लोगों का दोस्तों nick walker को लेकर ये बोलना है कि करंटली ये इनका जो बॉडी फ्रेम है वो बहुत ज़्यादा ओवर रेटेड है, एकदम फ्री केस फ्रेम है, जबकि बाकी के जो भी बॉडी बिल्डर्स हैं वो बहुत ज़्यादा एक्स फ्रेम के साथ हमें नजर आ रहे हैं, नैरो वेस्ट है और वैक्यूम भी काफ़ी अच्छे से हिट कर रहे हैं। तो इस पॉइंट को लेकर दोस्तों सबसे पहले तो मेरा यही बोलना है कि nick walker हमको सिर्फ आज इसी गेस्ट पोजिंग में ऐसे नहीं दिखाई दिए, जबकि वो हर बार जब भी वो कम्पीट करते हैं तो सेम यही स्ट्रक्चर, ब्लॉकी मिड सेक्शन, थोड़ा सा फ्रीकेस फैक्टर के साथ ही नजर आते हैं। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आप लोग एक बात भूल रहे हैं कि भले ही nick walker का जो स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा आउटर चला जाता है, आई I mean mean, थोड़ा सा फ्री केस लोग इनकी फिजिक में नजर आता है, लेकिन जब भी ये ऑन स्टेज आते हैं, ऑन कॉम्पिटिशन आते हैं, तो ये बहुत बढ़िया फिजिक लेकर आते हैं, एकदम ऑन पॉइंट इनकी कंडीशनिंग होती है, जिसके कारण इनकी जो बॉडी है वो बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती है। बट फिर भी कहीं ना कहीं दोस्तों जो ना वैक्यूम करने वाला जो एक फैक्टर है इनकी बॉडी में, वो इनके लिए कहीं ना कहीं एक नेगेटिव पॉइंट है, जो कि अभी तो नहीं लेकिन डेफिनेटली आगे आने वाले दो या तीन सालों के बाद इनके लिए दिक्कतें बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देगा। इसके अलावा दोस्तों स्पेशली बात की जाए इनकी करंट गेस्ट पोजिंग के बारे में, तो मानना पड़ेगा nick walker करंटली सचमुच अच्छे दिखाई दे रहे हैं। और लास्ट ईयर से अगर हम इनको कंपैरिजन करें तो साइज और कंडीशनिंग दोनों ही इंप्रूव। लेकिन जब माइंड में ये ख्याल आता है कि करंटली तो nick Walker one week out है न्यूयॉर्क प्रो शो 2024 से, तो ऐसी फिजिक दिखाई देना, मेरा मतलब है लास्ट ईयर के कंपैरिजन में बढ़िया कंडीशनिंग, थोड़े बहुत बढ़िया फाइबर्स बॉडी के ऊपर या फिर साइज, ये सब कुछ दिखाई देना एकदम नॉर्मल सी बात है, क्योंकि कंपटीशन से वन वीक आउट होते हुए तो हर एक बंदा इतना अच्छा या फिर इससे और ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। जबकि आप देखेंगे कि सैमसन दादा इस कंपटीशन में काफ़ी बढ़िया दिखाई दिए, डायरेक्ट भी काफ़ी बढ़िया फिजिक मेंटेन किए हुए हैं। इसके अलावा दोस्तों एंड्रू जैक, जिन्होंने भी एकदम मोस्ट रेटेड पोजिंग की है इस वाले कंपटीशन में, और अब आखिरकार ये समझ आ रहा है कि उन्होंने आखिरकार क्यों दोनों ही आर्नोल्ड क्लासिक में कम्पीट ना करने के बजाय एक बढ़िया ऑफ सीजन लेने का डिसीजन लिया, क्योंकि सच में इनको एक ज़रूरत थी, क्योंकि सच में इनको ज़रूरत थी एक बढ़िया ऑफ सीजन की, ज़्यादा साइज गेन करने की, ताकि ये लाइनअप के अंदर और ऊपर प्लेस हो सकें। तो एंड्रू जैक भी दोस्तों इस गेस्ट पोजिंग के अंदर बहुत ज़्यादा इंप्रूव नजर आए, स्पेशली इन साइज। इसके अलावा हंटर लवरादा भी दोस्तों गेस्ट पोजिंग करते हैं एंड रिसेंटली ये भी एक बढ़िया ऑफ सीजन कर रहे हैं जिसके कारण ये एक बढ़िया कंडीशनिंग नहीं ला पाए, बट कोई ना गाइस फिर भी हमको कहीं ना कहीं साइज के साथ एक बढ़िया कॉम्बिनेशन नजर आया कंडीशनिंग का। बाकी नेक्स्ट तो दोस्तों हमको एक बहुत ही कमाल का प्रीव्यू मिल जाता है Nick Walker versus Martin Fitch, क्योंकि ये दोनों ही एथलीट्स हमको एक हफ्ते के बाद होने वाले न्यूयॉर्क प्रो शो में नजर आएंगे ऑन स्टेज। बट गाइस अगर हम लोग इस गेस्ट पोजिंग के ही फिजिक अपडेट के साथ में इन दोनों का आपस में एक प्रीव्यू करें वर्सेस, तो हमें ये दिखेगा कि nick walker इनको काफी आसानी से बीट कर देंगे। और इसको अच्छे से समझने के लिए दोस्तों मैं आप लोगों को एक बढ़िया और एक छोटा सा कंपैरिजन दिखा देता हूँ। इसमें सबसे पहला पोज है दोस्तों हमारा फ्रंट डबल बाइसेप, और काफी आसानी से देखा जा सकता है कि नैरो वेस्ट, एक अच्छा वी टेपर, एक बढ़िया एस्थेटिकनेस हमें nick walker के बजाय मार्टिन की बॉडी में दिखाई दे रही है, तो डेफिनेटली इस वाले पोज को विन करते हैं मार्टिन। इसके अलावा नेक्स्ट जो हमारा पोज है दोस्तों साइड चेस्ट पोज, उसमें तो क्लियरली विनर है nick walker, और ये nick walker का इतना स्ट्रॉन्ग पोज है कि इसमें nick walker काफी आसानी से सैमसन दोदा या फिर Derek lunsford को हरा सकते हैं। इसके अलावा बैक डबल बाइसेप्स में भी दोस्तों सेम यही आ गया, nick walker अपने साइज, अपने ह्यूज लुक के दम पर मार्टिन को काफी आसानी से बीट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। And again back lat spread या फिर जो मोस्ट मस्कुलर वाला पोज है वो साइज फैक्टर के दम पर nick walker अपने खाते में ले जाते हैं। एंड रिसेंटली दोस्तों इसी वाले शो का हमारे पास में एक बैक स्टेज वाला फोटो अवेलेबल है जिसमें आप देखिए कि लगभग सेम पोजीशन में खड़े होते हुए Derek lunsford के शोल्डर्स या फिर जो बाइसेप्स हैं वो कितना ज्यादा छोटे लग रहे हैं nick walker के कंपैरिजन में। आपको ना यहाँ इस फोटो के अंदर निक का जो शोल्डर्स है वो एकदम राउंड शेप में नजर आएगा, जबकि current Olympia champion Derek Lunsford का शोल्डर्स इतना ज्यादा साइज, इतना ज्यादा राउंड शेप में नहीं है। तो गाइस फिलहाल इन सारे एनालिसिस को करने के बाद में मुझे तो यही बात समझ आती है कि अगर nick walker को ओलंपियन बनना है, ओलंपिया का टाइटल विन करना है, तो उनको एक बढ़िया वैक्यूम वाला पोज हिट करना ही पड़ेगा, या फिर अगर वो नहीं कर पाते तो वो भूल जाएं ओलंपिया का ख्वाब। बाकी क्या आप दोस्तों मेरी इस बात से सेटिस्फाइड हैं कि अगर nick walker एक बढ़िया वैक्यूम करें और थोड़ा सा अपनी जो बैक है उसको भी इम्प्रूव करें तो क्या वो बन सकते हैं मिस्टर ओलंपिया चैंपियन? इसके बारे में दोस्तों आपके जो भी ओपिनियंस हो आप लोग जल्दी से मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। बाकी गाइस अब मुझे जाना पड़ेगा, मुझे दीजिए इजाज़त। मेरा नाम है करण एंड आप लोग देख रहे हो इंडिया का best body building channel Antic Fitness India.